So hello traders and welcome to the new video. So friends, आज की वीडियो में हम लोग फिर से संडे है तो मैंने सोचा आपके लिए एक वीडियो प्लान करता हूँ रिगार्डिंग Crypto trading. तो देखिए सर, सबसे पहले मैं आपको कुछ आज एडवांटेज ही बता देता हूँ जिससे कि आपको ये पता चले कि क्यों आपको Crypto में ट्रेड करना चाहिए। अब देखिए, बहुत प्रॉब्लम हो क्या रही कि बहुत लोगों को लगता है कि Crypto trading स्कैम है, हम लोग इसमें ट्रेडिंग करेंगे तो लॉस होगा, पैसे डूब सकते हैं। तो देखिए सर, ऐसा एकदम नहीं है। आपको क्या करना है कि मैं आपसे कभी भी ये नहीं बोलता हूँ कि सर आप यहाँ पे करोड़ों कमा लोगे या फिर आप लाखों रुपए ऐड करो। मैं आपसे क्या बोलता हूँ कि पहले आप मिनिमम कैपिटल ऐड कीजिए, पहले एक बार आप एक लॉट में ट्रेड करने की कोशिश कीजिए, एक बार अपनी प्रॉफिटेबिलिटी लॉस को देखिए, अपनी स्ट्रैटेजी को अप्लाई कीजिए। कुछ स्ट्रैटेजीज मैंने यूट्यूब पे भी डाल रखी हैं Crypto के रिगार्डिंग, एक बार आप देखिए। डेफिनेटली एक समय के बाद अगर आपको कंसिस्टेंसी देखने को मिलती है तो ही आप इसमें ट्रेडिंग चालू कीजिएगा। बट कहने का मतलब क्या है कि पहले आप चालू तो करो। तो चालू करने के लिए आपको मैं पहले कुछ एडवांटेज बताना चाहूँगा, बिकॉज Crypto के रिगार्डिंग बहुत उल्टी सीधी न्यूज़ लोग बताते हैं। पहला सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है सर, सेम टू सेम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे पहले जो प्राइस एक्शन टेक्निकल एनालिसिस हम लोग का स्टॉक मार्केट में काम करता है, निफ्टी बैंक निफ्टी स्टॉक्स में सेम टू सेम कंडीशंस आपकी यहाँ पे भी काम करेंगी। bitcoin में अगर आप ट्रेड करते हो, ethereum में ट्रेड करते हो, रिपल में ट्रेड करते हो, या फिर आप किसी और Cryptocurrency में ट्रेड करते हो। ओके, सेकेंड थिंग, जैसे मार्जिन आपको वहाँ मिलता है एकदम सेम टू सेम आपको मार्जिन यहाँ पे भी मिलेगा, थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा, जो कि आई थिंक बहुत लोगों का डिमांड भी रहता है कि स्टॉक मार्केट में सर सेबी ने मार्जिन कम कर दिया है, यहाँ पे आपको मार्जिन मिलेगा अच्छा खासा। Disclaimer from my side is, बहुत ज़्यादा मार्जिन यूज़ नहीं करना है। तीसरा सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है जो मुझे लगता है कि थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेजेस है, दैट इज़ स्टॉक मार्केट आपका अगर हम लोग इंडियन टाइम से बात करें तो हम लोग का जो मार्केट ओपन होता है फ्रॉम 9:15 टू 3:30। तो बहुत लोगों का क्या होता है ना कि इसी समय के बीच में जॉब होती है। अगर आप शाम को आते हो और ट्रेड करना चाहते हो तो मार्केट आपका बंद है। बट Crypto मार्केट 24/7 ओपन रहता है। अगर आप शाम को भी आते हो, अगर आप सुबह भी चाहते हो, any time you can start trading. Okay, so ये बहुत सारे फ़ायदे हैं क्रिप्टोज़ के। अब डेफिनेटली सर मैं आपको ये कभी नहीं कहूँगा कि पूरा रिस्क अपना आप एलोकेट इसी में करो, पहले छोटा अमाउंट करो, एक बार अपनी कंसिस्टेंसी को बिल्ड करो, देन डेफिनेटली आप ट्रेडिंग चालू कर सकते हो। अब इसी के रिगार्डिंग मैंने बहुत सारी वीडियो सीरीज डाल रखी है प्लेलिस्ट की, डेफिनेटली आप हमारे चैनल पे जाके टाइप करेंगे, प्लेलिस्ट में जाके देखेंगे तो वहाँ पे Crypto trading का एक पूरा सेक्शन बना हुआ है। अब हम लोग बात करेंगे कि कैसे चालू करें। तो देखिए, जैसा कि आप देखते हैं कि हमेशा Delta Exchange में मैं ट्रेडिंग करता हूँ Crypto के रिगार्डिंग। अभी मैंने ethereum में ट्रेड भी ले रखा है, प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में मैंने आपको बताया था, अपलोड करके वीडियो भी प्रोवाइड की है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है सर, फंड कैसे ऐड करें, फंड विड्रॉ कैसे करें, क्या जरिया है। डायरेक्ट बिकॉज फंड हम लोग का यहाँ पे ऐड होता नहीं है, आप थर्ड पार्टी के थ्रू ऐड कर सकते हो। सो डेफिनेटली मैं आपको वो स्टेप वाइज बताऊंगा।
वीडियो ध्यान से देखिएगा, कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करके बताइए, मैं आपको डेफिनेटली वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। सो अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो उसको भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। Thank you. सो सबसे पहले आपको क्या करना है कि you have to open account in Delta Exchange. Video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ के थ्रू अगर अकाउंट ओपन कराओगे तो you will get ten percent waiver on your trading fees. जो भी आपकी ब्रोकरेज आएगी उस पर आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। ओके सो फ्रेंड्स, आपको जाना है डिपॉजिट के सेक्शन में और आप यहाँ पे क्लिक करोगे सेलेक्ट कॉइन ना, तो यहाँ से आप डायरेक्टली डिपॉजिट नहीं कर सकते हो। आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आपको गूगल पे जाना है एंड टाइप करना है वजीरेक्स। ओके, वजीरेक्स पे आप लॉगिन कर लो। पहले आपको साइन अप करना पड़ेगा, अगर आपने साइन अप नहीं किया होगा तो। मैंने पहले से ही कर रखा है। अब यहाँ पे आप फंड के सेक्शन में क्लिक करोगे और यहाँ पे अगर आप रुपीज़ में जाके क्लिक करोगे, रुपीज़ में डिपॉजिट, तो यहाँ से आप डिपॉजिट कर सकते हो। अब मैं डिपॉजिट इसलिए नहीं करूँगा बिकॉज अगर आप चाहेंगे तो यहाँ से डिपॉजिट पे जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा ना, इंस्टेंट डिपॉजिट पे अमाउंट आपको डालना होगा और यहाँ पे आप कंटिन्यू करेंगे, आप डिपॉजिट कर लेंगे। मैंने पहले से ही यहाँ पे डिपॉजिट करके रखा है, ठीक है। अगर आप देखेंगे लगभग मेरे पास 121 यूएसडीटी के बराबर पड़ा हुआ है, तो जो कि अच्छा खासा पैसा है, लगभग दस हज़ार के करीब। bitcoin में ट्रेड करने के लिए बहुत ज़्यादा, सॉरी क्रिप्टोज में ट्रेड करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा नहीं चाहिए, तो मोर देन सफिशिएंट है अभी हम लोग को ट्रेड करने के लिए। जैसा कि पता है कि आपको यहाँ पे मार्जिन बहुत ज़्यादा मिलता है। ओके, आप यहाँ पे कंटिन्यू करोगे, अमाउंट आपका यहाँ जैसे ही ऐड हो जाएगा। अब उसके बाद आपने कुछ नहीं करना है सर, आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे आपको वजीरेक्स पे क्लिक करना है, आपका फंड ऐड हो चुका है। आपको यहाँ पे टाइप करना है एक्सआरपी, जो मेथड बता रहा हूँ उसी को अप्लाई करना, ठीक। एक्सआरपी आपने क्लिक किया, ओके। अब आप यहाँ पे जो भी आपके पास फंड, जैसे मान लीजिए आप लोगों ने फाइव थाउजेंड ऐड किया है, आप यहाँ पे जो भी आप, आप यहाँ पे क्या करो, अपना एक्सआरपी बाई कर लो। फाइव थाउजेंड में आपको जितनी भी एक्सपायरी, जितनी भी एक्सआरपी मिल जाएगी आप उसको बाई करो। उसके बाद क्या होगा सर, आपका यहाँ पे एक्सआरपी दिखाएगा, यहाँ पे आपका एक्सआरपी में बैलेंस दिखाएगा, जितना भी एक्सआरपी आपने बाइंग किया है with the help of rupees. अब सर आपको यहाँ पे सिंपल क्या करना है, यहाँ पे आपको डिपॉजिट के सेक्शन में जाना है। ओके, अब आपको क्या करना है, सेलेक्ट कॉइन करना है। किस कॉइन को हमें सेलेक्ट करना होगा, एक्सआरपी को। We have to select XRP. आपने एक्सआरपी को सेलेक्ट किया, ओके, इस पर ओके कर दीजिए आप। अभी लोड हो रहा है। अब देखो सर, आपको इन दोनों को कॉपी करना पड़ेगा। ओके, आप यहाँ पे जाके क्या करो, इसको कॉपी करो, इस टैग को, और यहाँ पे आप विड्रॉ पे क्लिक करो। फाइन, यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर दो जो हम लोगों ने कॉपी किया है, इसको भी आपको कॉपी करना पड़ेगा टैग को, एंड आपको यहाँ इस टैग को भी पेस्ट करना पड़ेगा। रिपल हम लोग का रहेगा। एंड यहाँ पे आप क्या डालोगे, रिमार्क्स, जैसे मान लीजिए मैं डाल देता हूँ delta exchange. ओके, तो जैसे ही मैं यहाँ पे प्रोसीड विथ विड्रॉल पे क्लिक करूँगा, मेरा यहाँ पे थोड़ी देर बाद ऑब्वियसली फंड ऐड हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगता है बट फंड आपका ऐड हो जाएगा। ओके, तो ये simple process sir fund add करने की। अब फंड विड्रॉ करने की प्रोसेस क्या है, बहुत ही सिंपल एंड लॉजिकल है। आपको दोबारा वजीरेक्स पे लॉगिन करना है। ओके, वजीरेक्स पे आप लॉगिन कीजिए, फाइन। अब यहाँ पे आप क्या करो, यहाँ पे जाओ एंड विड्रॉ पे क्लिक करो। फाइन, विड्रॉ पे आपने क्लिक किया।
एंड आप किस कॉइन को विड्रॉ करना चाहते हो, डेफिनेटली मैं XRP में ही करना चाहूँगा। XRP पे आप क्लिक करो और यहाँ से आप फंड में जाओ और यहाँ पे आप क्या करोगे, रिपल पे क्लिक करोगे। रिपल पे आप क्लिक करो, डिपॉजिट पे, इसका आप डेस्टिनेशन टैग कॉपी कीजिए, यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिए एंड इसका आप डेस्टिनेशन टैग भी कॉपी कर लो। ये डेस्टिनेशन एड्रेस होता है and this one is destination tag. जो भी आप अमाउंट विड्रॉ करना चाहते हो, मैं अभी विड्रॉ करना नहीं चाहता हूँ बिकॉज मैं ट्रेड करना चाहता हूँ। और आप जैसे ही फंड मान लीजिए आप जो भी फंड डालते हो वन हंड्रेड जो भी आपको डालना है, और सबमिट विड्रॉल रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे, आपका विड्रॉ हो जाएगा। आपका विड्रॉ कहाँ पे होगा, यहाँ पे आपको रिपल में आपका बैलेंस दिखाएगा। अब आपको क्या है कि सर रिपल से पैसा कैसे निकालें, रिपल में आ गया तो रिपल भी, अब रिपल में आ गया तो रिपल से भी पैसा तो निकालना पड़ेगा ना। तो आप सिंपली क्या करो, यहाँ पे रिपल में आपके पास पैसा आ चुका है, आप रिपल पे क्लिक करो और जो भी रिपल है आपके पास उसको सेल कर दो। सेल कर दोगे क्या होगा, सेल करने के बाद वो क्या होगा, आपके रुपीज़ टर्म्स में आ जाएगा। It will be showing in rupees terms. यहाँ पे आपका पैसा दिखाएगा। आप सिंपल विड्रॉ पे क्लिक करो, इंस्टेंट विड्रॉल पे क्लिक करोगे, आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो बहुत ही सिंपल है सर, मैं आपको स्टेप वाइज बताता हूँ। पहले आपको क्या करना है, वजीरेक्स में साइन अप करना है, साथ में Delta Exchange में भी साइन अप करना पड़ेगा। अब आप क्या करो, वजीरेक्स में अपना फंड ऐड करो अपने लोकल बैंक के थ्रू, जो भी आपका बैंक है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, फंड आपका अगर ऐड हो गया वजीरेक्स में, उसके बाद उससे आप क्या करो, XRP बाई कर लो। XRP आपने बाइंग किया, रिपल आपने बाइंग कर लिया। अब उसके बाद क्या करो, उस रिपल को आप Delta Exchange में डिपॉजिट कर दो। उसके बाद आप ट्रेडिंग चालू कर सकते हो। और कैसे आप विड्रॉ कर सकते हो Delta Exchange से, अब आप क्या करो, विड्रॉ अगर आपको करना है तो सिंपल आप क्या करेंगे, Delta Exchange से XRP में वजीरेक्स का जो डेस्टिनेशन एड्रेस एंड टैग है उसको कॉपी करके पेस्ट कर दो और यहाँ से आपका फंड विड्रॉ हो जाएगा वजीरेक्स में। वजीरेक्स में आप क्या करोगे, अपने XRP के Crypto को सेल करो, उससे आपका रुपीस टर्म्स में आ जाएगा। देन आप अपने फंड को रुपीस टर्म्स में विड्रॉ कर सकते हो अपने अकाउंट में। Okay, so I hope friends आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रॉब्लम आ रही है, मैक्सिमम लोग मुझसे यही पूछ रहे हैं कमेंट करके, सर फंड कैसे ऐड करें, कैसे विड्रॉ करें, तो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। अगर कोई क्वेरी आती है मुझे आप कमेंट करके बताइए। साथ में फ्रेंड्स मेरी खुद की एक bitcoin एंड ethereum की स्ट्रैटेजी है, अगर आप वीडियो के कमेंट में कमेंट करके बताओगे स्ट्रैटेजी के नाम से, अगर आप स्ट्रैटेजी टाइप करते हो तो डेफिनेटली आने वाले वीडियो में मैं वो स्ट्रैटेजी अपलोड कर दूंगा। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो उसको भी प्रेस कीजिएगा। और जो भी फ्रेंड्स आपके हैं जो Crypto में ट्रेडिंग करना चाहते हैं उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video and bye bye.